नमस्कार दोस्तों, श्रद्धा और आफताब केस भले ही ओपन हो चुका है, लेकिन पुलिस के हाथ ठोस सबूत अभी भी नहीं लगे हैं और यही वजह है कि पुलिस ने कोर्ट से ट्रूथ ड्रग देने की परमिशन ली है। लेकिन ये ट्रूथ ड्रग है क्या और ये कितना कारगर होता है सच बाहर निकलवाने में, पहले कितने केसों में इसे यूज किया और उससे कितना फ़ायदा हुआ, ये भी बात करूंगा। सच की दवा या सच का सीरम एक साइकोएक्टिव दवाई होती है और ये उन व्यक्तियों पर यूज की जाती है जो या तो जानकारी देने में असमर्थ हैं, मतलब किसी डर की वजह से या किसी सदमे की वजह से, या फिर उन लोगों पर यूज की जाती है जो सच छिपाने की वजह से सच बोलना नहीं चाहते हैं। दवाई देकर सच उगलवाने का ये तरीका नार्को टेस्ट कहलाता है। ट्रूथ ड्रग में सोडियम पेंटोथल नाम का एक केमिकल होता है, ये नसों में उतरता है तो आरोपी जो है एक तरह से सम्मोहित हो जाता है और हर सवाल का जवाब देने लगता है। वो एक तरह से आधी नींद में होता है जब वो जवाब देता है। हालांकि ये दवाई जो है बहुत खतरनाक मानी जाती है और इसमें आरोपी की जान भी जा सकती है। कई देशों में इस तरह के केस ढेरों सामने आए हैं। अर्ध बेहोशी की हालत में वो जो है बहुत ज़्यादा सटीक जानकारी देता है, सवालों के जवाब सही से देता है और उसके झूठ बोलने के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं। ये दवाई सीधे नसों में लगाई जाती है। नार्को टेस्ट आपने पहले भी बहुत बार सुना होगा, लेकिन ये होता कैसे है, ये क्या है, ये ज़्यादातर जो है सीक्रेट रखा जाता है क्योंकि ये जो है बहुत खतरनाक होता है। इंजेक्शन से सीधे नसों में साइकोएक्टिव दवाई दी जाती है और ये शरीर में पहुंचते ही आरोपी की बॉडी में एक बेचैनी होनी शुरू हो जाती है और वो जो है धीरे-धीरे बेहोशी की हालत में चला जाता है। इसका असर कुछ मिनट से लेकर कई कई घंटे तक रहता है, लेकिन ये दवाई की डोज पर डिपेंड करता है। थोड़ी देर पूरी तरह से बेहोश होने के बाद आरोपी को थोड़ा-थोड़ा होश आना शुरू होता है और उससे जो पूछा जाता है वो सच बोलना शुरू कर देता है। ये टेस्ट आज काफ़ी केसों में देखने को मिलता है, लेकिन ये बहुत पुराना टेस्ट है। दूसरे विश्व युद्ध के बाद में यानी 1945 के बाद लंबे समय तक कैद में रहे जो सैनिक थे वो जब वापस अपने अपने देश आए तो वो जो है बहुत ज़्यादा हिंसक हो गए थे, बहुत ज़्यादा उनका जो व्यवहार था वो पूरी तरह से बदल चुका था। कईयों ने खुद को ख़त्म कर लिया, कईयों ने अपने ही परिवार के लोगों को, दोस्तों को, रिश्तेदारों को ख़त्म कर दिया। उनकी जांच की गई तो वो कुछ भी बताने की हालत में नहीं थे। तब यही साइकोएक्टिव दवाई देकर उनसे सच जाना गया कि जब वो कैद में थे तो उन्हें कैसे कैसे टॉर्चर किया गया था, उनके साथ में किस तरह का व्यवहार हुआ और वो जो बदलाव आया था वो किस वजह से आया था। एक बार सच जानने के बाद सैनिकों का इलाज काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया था और इससे काफ़ी सैनिक ठीक भी हुए थे।
लेकिन इस दवाई को देने के लिए कोर्ट से परमिशन लेनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें थोड़ी सी भी लापरवाही आदमी की जान चली जाती है। वो हमेशा के लिए कोमा में भी जा सकता है या वो जीवन भर के लिए अपाहिज हो सकता है, मतलब उसके हाथ, पैर, दिमाग काम करना बंद कर सकते हैं। अमेरिकी जेलों में कैदियों से पूछताछ के समय ऐसे ढेरों केस सामने आए थे। उस समय लगभग सभी देशों ने नार्को टेस्ट पर रोक लगा दी, जब इसका जो फीडबैक था वो देखा। लेकिन अदालत की मंजूरी के बाद कुछ खास केसों में परमिशन दी जाने लगी। बिना कोर्ट की मर्जी के नार्को टेस्ट बिल्कुल नहीं किया जा सकता। जब ये टेस्ट होता है तो वहाँ पर दवाई देने वाले जो एक्सपर्ट डॉक्टर होते हैं वो मौजूद होते हैं, कुछ बड़े डॉक्टर भी उसमें शामिल होते हैं, मेडिसिन एक्सपर्ट शामिल होते हैं। इसके अलावा साइकोलॉजिस्ट भी जो है वहाँ पर पुलिस के बड़े अधिकारियों के साथ में मौजूद होना बहुत ज़रूरी है। नार्को टेस्ट से पहले आरोपी का मेडिकल होता है और उसकी खुद की परमिशन भी ली जाती है, तब ये टेस्ट किया जाता है। कहीं ऐसा तो नहीं होता कि कहीं बीमारी की वजह से उसको जो है डिले करना पड़े, तो ये भी जांच की जाती है कि उसमें कोई बीमारी है या नहीं। अगर उसे ऑर्गन से जुड़ी बीमारी है, कोई मानसिक रोग है या कैंसर जैसी कोई गंभीर बीमारी है तो ये टेस्ट नहीं किया जा सकता। नाबालिग पर भी जो है नार्को टेस्ट नहीं किया जाता। हमारे देश में साल 2010 में सुप्रीम कोर्ट ने नार्को टेस्ट को गैरकानूनी घोषित कर दिया था और इस पर पूरी तरह से रोक लगा दी। हालांकि बाद में कई केसों में जो है कोर्ट से परमिशन ली गई तो कोर्ट ने परमिशन दे दी। नार्को टेस्ट के साथ आरोपी की ब्रेन मैपिंग भी की जाती है। ब्रेन मैपिंग भी एक ऐसी ही तकनीक है जिसमें फोरेंसिक एक्सपर्ट दिमाग में बदलावों को देखते हैं। इस टेस्ट में शरीर के अंदर कोई दवाई या केमिकल तो नहीं डाला जाता, लेकिन दिमाग से सेंसर कनेक्ट कर दिए जाते हैं जो कंप्यूटर की स्क्रीन पर दिमाग में होने वाले चेंजेस को दिखाता रहता है। जो व्यक्ति बाहर से एकदम शांत दिख रहा है, उसकी बॉडी लैंग्वेज एकदम सामान्य है और बहुत नॉर्मल दिखने की कोशिश कर रहा है, वो भी तब जब उससे किसी बड़ी घटना के बारे में पूछा जा रहा हो, तो टेस्ट जो है दिमाग के अंदर होने वाली हलचल को बताता है कि उसके दिमाग ने किस तरह से रिएक्ट किया है। जैसे आफ्ताब का उदाहरण ले तो ये जो है हर सवाल का जवाब बहुत ही सोच समझ कर दे रहा है, बड़े आराम से सवालों का जवाब दे रहा है। लेकिन जब उससे श्रद्धा के मर्डर से रिलेटेड सवाल पूछा जाता होगा तो दिमाग कहीं ना कहीं रिएक्ट करता होगा और बॉडी लैंग्वेज से ये दिखाता है कि ये जो है बहुत नॉर्मल है। दिमाग के इसी रिएक्शन को पता करने के लिए ये जो टेक्नोलॉजी है इसका नाम है ब्रेन मैपिंग। लेकिन सवाल ये है कि नार्को के बाद में क्या सच बाहर आ जाता है? क्या ब्रेन मैपिंग के बाद में सच बाहर आ जाता है? इसका जवाब है नहीं। ये इतना भी आसान नहीं है जितना इसका ढोल पीटा जाता है। ऐसे हमारे देश में कई उदाहरण हैं जहां नार्को के बाद भी पुलिस या जांच एजेंसी के हाथ पूरी तरह से खाली रहे।
आप सबने एक केस के बारे में ज़रूर सुना होगा, नोएडा का निठारी कांड, जिसमें कथित रूप से नौकर और मालिक ने जो है कई बच्चों को और लड़कियों को मारकर उनका मांस खा लिया था। मोनिंदर सिंह पंडेर और सुरेंद्र कोहली का भी नार्को टेस्ट हुआ, ब्रेन मैपिंग की गई, लेकिन कुछ भी क्लियर नहीं हो पाया। इसके अलावा 2007 में हैदराबाद में ट्विन ब्लास्ट केस में भी जो है अब्दुल करीम और इमरान खान के नार्को टेस्ट हुए, लेकिन एक भी नई जानकारी बाहर नहीं आ पाई। महाराष्ट्र की राजनीति में एक बहुत बड़ा केस था, अब्दुल करीम तेलगी फर्जी स्टाम्प पेपर घोटाला। इसमें भी जो है नार्को टेस्ट हुआ, लेकिन यहाँ भी हाथ खाली रहे। इसके अलावा 26/11 हमले का आरोपी आतंकवादी अजमल कसाब, उसका नार्को टेस्ट हुआ था। नोएडा का ही एक और केस था आरुषि तलवार। आरुषि तलवार केस में भी जो है इस तरह से कोई सफलता नहीं मिली। यानी पिछले रिकॉर्ड को अगर देखा जाए तो ये लोगों को बेवकूफ़ बनाने का या यूँ कहें कि टाइम पास करने का एक टेस्ट है। इससे कोई फ़ायदा नहीं होता है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा इससे कभी भी नहीं मिला। और इसमें जो है सबसे अलग एक सबसे ज़रूरी बात यह है, अगर नार्को टेस्ट में आरोपी अपना गुनाह कबूल कर भी लेता है तो उसकी वीडियोग्राफी भी हो जाती है, तो भी जो है वो सबूत अदालत में वैलिड नहीं होता है। कोर्ट इस तरह के सबूत को या इस तरह के किसी भी गवाह को सबूत मानता ही नहीं है और ना ही इसके आधार पर कोई सजा का फैसला कर सकता है। यानी इसमें गुनाह कबूल कर भी लिया जाए तो भी ये सबूत नहीं होता है। यानी कुछ पॉइंट्स को छोड़ दिया जाए तो ये फालतू का ड्रामा होता है। इससे सिर्फ एक थोड़ा सा फायदा ये होता है कि अगर आरोपी नार्को के दौरान केस की कुछ डिटेल देता है और उसी आधार पर पुलिस दूसरे सबूत इकट्ठा करने में कामयाब हो जाती है, जैसे आफ्ताब केस में आरी का मिलना, श्रद्धा के कपड़े मिलना या उसका मोबाइल मिलना, तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा फायदा हो जाएगा। कातिल का इकबालिया बयान भी जो है इसमें बहुत ज़्यादा कारगर नहीं होता है। नार्को टेस्ट के दौरान या ब्रेन मैपिंग के दौरान अगर आरोपी अपना गुनाह कबूल कर भी लेता है, लेकिन आरोपी कोर्ट में जाकर बयान बदल दे, भले ही उसकी वीडियोग्राफी भी हो चुकी हो, तब भी जो है आरोपी को गुनहगार साबित नहीं किया जा सकता। जुर्म कबूल करने के साथ साथ आरोपी की निशानदेही पर मर्डर में शामिल दूसरी चीज़ों की बरामदगी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। इस केस में जितनी ज़्यादा मुश्किलें आ रही हैं, उससे कहीं ना कहीं ये केस बहुत ज़्यादा लंबा चलने वाला है और ऐसे केसों का इतिहास हमारे देश में बहुत ज़्यादा ख़राब रहा है। यानी एक समय के बाद में अदालत को आरोपी को ना सिर्फ जमानत देनी पड़ती है, बल्कि उसे बरी भी करना पड़ता है, क्योंकि जुर्म कबूलने के अलावा कुछ सबूत होता ही नहीं है और जब सबूत नहीं होता है तो बेनिफिट ऑफ डाउट सीधे सीधे आरोपी को जाता है। नार्को टेस्ट से बहुत कुछ सामने आएगा ऐसा बिल्कुल नहीं है और इसका एक कारण ये भी है कि जो क्रिमिनल मेंटली स्ट्रांग होते हैं वो नार्को टेस्ट या ब्रेन मैपिंग के दौरान भी पूरी तरह से बैलेंस जवाब देते हैं। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण अगर हमारे देश में कोई है तो वो है आरुषि हत्याकांड।
आरुषि हत्याकांड में आरुषि का जो फादर था डॉक्टर राजेश तलवार, उसका दो बार नार्को हुआ, लेकिन उसके दोनों बार जवाब बहुत ज़्यादा बैलेंस थे। बाकी इस केस को जिस तरह से आज की डेट में चर्चा मिल रही है, ये जल्दी ही मीडिया से गायब भी हो जाएगा, क्योंकि हमेशा से ऐसा ही होता आया है। और हालात देखते हुए यही कह सकता हूं कि ये हालात अभी भी नहीं सुधरने वाले। नार्को टेस्ट से आपको क्या लगता है, क्या यहाँ कोई फ़ायदा होगा? comment करना। अभी इस video में इतना ही, जल्दी मिलता हूँ अगली video में। जय हिंद, जय राम जी की।